नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Arjun Ajax master पे। जैसा कि आप जानते हो, हमारा चैनल हर बार Ajax fiori के बारे में कोई ना कोई वीडियो लाता रहता है। तो गाइज अभी क्या है, एक महीने से हमने कोई वीडियो अपलोड नहीं किया था, तो अभी हम दोबारा से अपना यूट्यूब चैनल जो है कंटिन्यू करने वाले हैं। तो आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं Ajax fiori का जो हमारे tyre hub रहते हैं, जिनमें कि गियर ऑयल डलता है। आपको पता ही होगा नब्बे नंबर गियर ऑयल इनमें डलता है। तो कभी-कभी क्या रहता है, उनकी जो है seal kat जाने के कारण उनका गियर ऑयल निकल जाता है। तो कई ऑपरेटर क्या करते हैं, ऑयल निकल जाने के बाद भी मशीन चलाते रहते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि उसका परिणाम बहुत ही बेकार होता है। आइए अभी हम आपको दिखाने वाले हैं इसका live proof. एक मशीन है जो हमारी, उसका एक tyre hub का ऑयल जो है निकल चुका है। तो आप कैसे पता कर सकते हैं, अगर आपको live proof देखना है तो इसके लिए आपको देखना होगा हमारा वीडियो शुरू से अंत तक। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन भी दबा दें, ताकि हमारी हर नई वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए अब आपको बताने वाले हैं हम कि जो अब हमारे गियर ऑयल निकल जाता है, जो हब रहता है, तो उसमें क्या फ़र्क होता है और कितने जल्दी वो गर्म हो जाता है। आइए आपको live proof अब हम दिखाने वाले हैं। तो बिना समय गवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आइए सबसे पहले तो आपको टायर दिखा देते हैं, जहाँ पे हब दिखा देते हैं, जहाँ से ऑयल गिर रहा है। आप देख सकते हैं इसका पूरा का पूरा गियर ऑयल जो है चलते चलते यहाँ निकल गया है। तो अभी अब कई ऑपरेटर सोचते हैं अभी seal कटी है कोई बात नहीं, खाली भी चल सकता है, लेकिन आपको अभी दिखा देते हैं कि खाली जब बिना गियर ऑयल के चलता है तो क्या होता है। आइए आपको अभी दिखा देते हैं live proof. तो सबसे पहले आपको उस तरफ ले चलते हैं मशीन के, वहाँ से हमको पानी की बाटल उठानी है। आप देख सकते हैं ये चारों के चारों tyre hub हैं। अभी हम आपको live proof करके दिखाने वाले हैं क्या फ़र्क पड़ता है जब बिना ऑयल के चलता है। तो ये हमने ठंडा पानी ले लिया, आप देख सकते हैं बाटल में। अभी ये ये हब आप देख सकते हैं, ये लीकेज नहीं है, इसके अंदर गियर ऑयल है। तो आप देख सकते हैं कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अभी आपको दिखा देते हैं इसकी भी seal नहीं कटी है, तो आप देख सकते हैं इसके अंदर गियर ऑयल है, तो इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। अभी इस तरफ आपको मशीन के लिए चलते हैं जहाँ पर जिस जिस टायर की कट चुकी है हमारी जो seal है। अभी आप देख सकते हैं इस पर हम पानी डालेंगे तो आप देख सकते हैं कितना भयंकर ये गर्म हो चुका है, अंदर पूरे के पूरे पार्ट्स जो है रगड़ा रहे हैं और आप देख सकते हैं पानी उबल के तुरंत गर्म होकर उड़ जा रहा है। तो बिना गियर ऑयल के चलने के कारण ये पूरा का पूरा गर्म हो चुका है। आप देख सकते हैं तो गियर ऑयल कितनी रक्षा करता है हमारा जो है पूरे पार्ट्स की।
अभी आप देख सकते हैं इधर वाले पे भी अगर हम चेक करें तो इधर भी पूरा का पूरा ठंडा है। बाकी ये तीन हब आप देख सकते हैं गियर ऑयल होने के कारण ठंडे हैं। इसका गियर ऑयल निकल चुका है, जिसके कारण ये काफ़ी गर्म हो चुका है। इस पर हम हाथ भी नहीं रख सकते हैं। अगर आप चाहें कभी भी आपकी मशीन का ऐसा ऑयल निकल जाए तो आप हाथ रख के या फिर ऐसा पानी डाल के उसको चेक कर सकते हैं कितना गर्म हो रहा है।
तो गाइज़ आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि जब भी हम बिना गियर ऑयल के अगर हम टायर जो हमारा चलाते हैं तो ये कितना नुकसान हो सकता है हब में। तो वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो के अपडेट आपको मिल सके।